असलाम अलेकूं भाई लोग आज हूं मैं महार राश्ट्र के पूना सुटी और मैं हूं भी पूना घोट फार्म पर हमारे साथ रशीद भाई जो में फार्म दिखाएंगे तो रुबेद भाई भी है जो हमें फार्म पर लेकर आएं माशनला कार्की इत्सा इस्टो के भई अ सबसे पहले दिखाएंगे वई क्वाई खसी में दोसो एक्सवस्ती बगरे मानगी जी आप बड़े-बड़े काफी चोटे हर तरीकी के बगरे अवेलेबल है तो इंशालला अभी पूना गोट फ्रांट पे शूट होएगा मैं आँगा केमरे के पीच्छर इंशालला बगर कॉन जी प्रीड यह पीचे से बोलो गया यह सोजत है सोजत है माशला है 100 पिलस है क्वालेटी चेक करें भई काफी बड़ा बगरा है देख सकते हैं और सेल फीट है ना बढ़ जैनी सब सब सेल फीड माशलाला कॉलेटी चेक करें एंग मैं छोड़ो बगरा वह बहुत अच बोट बड़ा पुचे हो कि चमड़ी खीच पताओ किसा आहाम माशयला जामने अच्छी जगे दातों में अट नात हो चुके हैं अच्छा बख्राइब काफी बड़े फिरेम पर एक देखे गोल्डन चीज ती यार माशल्ला रहे गोल्डन कलर है बहुत कमी से मिलता है शायद दो साल पहले मैंने ऐसे बच्चे दिये थे मुंबई में जो अलशेक पर पलते हैं दो तिन साल होगे वेसे बच्चे पूरे इं ऌशेडों के लिए किमाल्फ पर सब्सक्राइब करें साथे कीमाल में रहता है तकले रावेटहां से राख़ेएda아 इनक्तिमाल कई सब्साइबदिन फ gradal करेंУ यह यह हिर wprowad आफ चाहिजन रहता है और कि पाख्रेस घ्राव थे गश्क्राइब करें यह हो जाता है चट जाता है तो आम लोग उसमें 25 रुपर या 50 रुपर कम कर देखें चलिए भाई चलिए एक फार्म टूर कर लेते हैं क्योंकि मेरा फर्स्ट टूर है पूना में और हमें हुवेद भाई ने इन्वाइट किया है माशला हमारे भाई ने मस्तान भाई भी है औ इतना बड़ा वख रहा है माशला किसे में कोई जूमिंग नहीं है ना कोई पिक्चर यह एक स्कति में बड़ी बड़ा दिखा रहा हूं नहीं बहुत अच्छा बग्राइब काफी बड़ा है इधर बीटल है और सोजत है अच्छा यह दस बारा बचे बाकिस अब से लोग बड़े बड़े बक्रों का शूट एक मेवात ही दिखा दो बए मुझे अपना यह पर है तो कुर्बानी पर जाएगा बाई यह माशाला देके बहुत अच्छा त्यार बात हो था उतका साइट चल बहुत अच्छा त्यार था अपने यहार एवरेज वेट गेन है ना 6-10 कि महीने का महीने का वेवरेज वेट गेन 6-10 किलो होता है और अपने पलाई चार्ज का रहता है कुछ पलाई चार्ज अभी हमने तीन अजार रुपे कि आए साकीप बाई के बगरे हमारे बास पलते है उनको पुछ अच्छा था तीन साल से तुमारे बगरे यहां पल रहे है अगरे चलते हैं चोटी पट्टी देखेंगे वाई फड़ा गेट खोल दो वाई इधर भी काफी अच्छ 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 अब रहे हैं हम लोग ने अपस में चाट लिया है बहुत बाई सारी निकाल लेते हैं जो बचता है लेकिन बाई एक बाद बोलूँ माशालला देखो किसी चीज में कमी नहीं बगरे की त्यारी देखेंगे अच्छ अच्छ अधर आते हैं इधर गुजरी देखिए सब अच्छे बच्छे बच्छे बाई ये कुछ बताएं कि केजी से मिलेगी वाली जो से मांग रहे हैं अब राजस्तान बराबर हो चुपा है इस बाए मांदरी से तुम मेरेसाद घुमए ओ बाला एडी भी अ टोप भी गुमिए हो मुंबई और राजस्तान की रेट लोगों एक समझ लिए जो राजस्तान की वेपारी है ना वो डिमांड इस तरीके से मांग यह बक्रे का बच्चा है प्रोसिंग वह बरबरा बक्री बहुत से चाहद कि रोज होगा है यह बहुत अच्छा है चलिये पर इधर देखेंगे हैं उबित भाई कि वह बच्छा ओबर फिर्वाई ने यह से लोगा है देख सकते हैं मश्यल्ला का यह अच्छा माल सेल हुआ है बाई का इसमें 180-200 बख्रे भी बचे हैं मशाल्ला अब देखिए बैं माशाल्ला देखिए चीज बहुत अच्छे तयार हुए बख्री किते वेट पर रोगा बैशाथ 120 किलो के असपास ना बहुत अच्छा तयार हुआ है बख्रा माशाल्ला आहाँ देखिए बढ़े बड़े बख्र यहां पर दिखा तो माशाल्ला तो बहुत अच्छे वह रहें इस गुजरी को भी लवे आगे बुजरी को लाओ इसको लाओ देखिए बैटरी चार दात पे 110 किलो अभी चार दात हैं तो एक साल पल्टी हो सकता है तो जीसे जात से पल्टी के लिए भी आए ना माशाल्ला अगले साल रिकार्ड बनाएगा भाई बग्रा एक स्कुलों पूरा वेट गेंगें दस किलो तो भाई अपने सिर्फ फिट पे पालते ना भराय भराय का तो कोई काम नहीं है अपने आपने अच्छा गीला खाना देते हो माशाल्ला अच्छी तैयारी है किदर देखिए बै अच्छा माउल है जम हुआ बगे बगरे तो भाई एक छोटा सा रिव्यू था एक अंडूल का इंशाल्ला अलग से एक सेकेंड पाट बना देंगे बाकी वाई अगर वीडियो च्छी लगे तो लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें यह पहला शूट था मेरा पुना